हे गाइज, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आज के इस वीडियो में हम आपको MS Word यानी Microsoft Word का संपूर्ण ट्यूटोरियल आज से हम इस चैनल के माध्यम से आपको पढ़ाने वाले हैं। यानी आपको आज से इस चैनल के माध्यम से MS office में जितने भी चैप्टर होते हैं यानी जितने भी पैकेज होते हैं सबको हम बारीकी से बताने वाले हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, MS Word आपके सिस्टम में कहाँ से मिलेगा। MS Word open करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे स्टार्ट बटन दिया है, स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे और स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो माउस से स्क्रॉल करेंगे। माउस से स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे दिया गया है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, यानी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पे जब क्लिक करेंगे तो इसमें ढेर सारा पैकेज दिया गया है। यहाँ पे देखिए, जैसे नीचे नीचे में देखेंगे तो यहाँ पे दिया है Microsoft Word 2010, यानी Microsoft Word 2010 है। उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट है, तो शेयर पॉइंट है, वर्कशीट है यहाँ पे, और माइक्रोसॉफ्ट पब्लिशर है यहाँ पे, और माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक है। ऐसे ही ढेर सारा सॉफ्टवेयर दिया गया है जिसमें कि आप यहाँ पे देख सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल दिया गया है। तो अब सिंपली आपको इस चैनल के माध्यम से इसमें जितने भी पैकेज है सबको बारीकी से पढ़ाया जाएगा। तो आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो एक बार जरूर सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दे ताकि हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो बना करके लाते रहेंगे। उसके लिए चलिए अब इसके बाद यहाँ पे इसको ओपन करने के लिए, Microsoft Word को ओपन करने के लिए यहाँ पे आएंगे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में और इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से Microsoft Word पे क्लिक कर देंगे तो Microsoft Word यहाँ पे ओपन होना हो गया, ओपन होना चालू होकर के ओपन हो गया। उसके बाद इसको कट कर देंगे और एक तरीका और बता देते हैं। उसके बाद कीबोर्ड में स्टार्ट बटन या और आर बटन एक साथ अगर प्रेस करते हैं तो रन बॉक्स ओपन होगा। और रन बॉक्स ओपन होने के बाद यहाँ पे लिख देंगे, यहाँ पे रन बॉक्स में लिखेंगे विन word. और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ऑलरेडी लिख करके रखा हुआ है। तो सिंपली हम क्या करेंगे, ओके पे बटन पे प्रेस कर देंगे। ओके पे बटन पे प्रेस जब करेंगे तो ये सिंपली आप लोगों के सामने में विन word का यानी MS Word का welcome screen आ जाएगा। यहाँ पे आप लोगों को कुछ बेसिक हम बताना चाहेंगे आज के इस वीडियो में, जो कि होगा MS Word के तहत। यहाँ पे देखिए, सबसे पहला यहाँ पे विंडोज MS Word का यहाँ पे लोगो लगा हुआ है। उसके आगे कुछ ऑप्शन है, यहाँ पे उसके आगे कुछ ऑप्शन है, इसका नाम क्या है तो इसके डाउन एरो पे जब यहाँ पे माउस पॉइंटर ले आएंगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दिखा रहा है क्विक एक्सेस टूल बार। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे आप पढ़ भी सकते हैं, हम आपको जूम करके दिखा देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, ऐसा ही इस पे माउस लेंगे तो यहाँ पे देखिए क्विक एक्सेस टूल बार दिखा रहा है। उसके बाद इसको जूम आउट कर देते हैं और इसके बाद यहाँ पे इसके डाउन एरो पे जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दिया है मोर कमांड, मोर कमांड पे जब क्लिक करेंगे तो मोर कमांड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ ऑप्शन आएगा आपको, क्विक एक्सेस टूल बार का, customise quick access tool bar का ऑप्शन आ गया, यानी एक बॉक्स आ गया। इस बॉक्स के अंतर्गत हम क्या कर सकते हैं, इसमें जितना भी यहाँ पे जितना भी पैकेज है, इसमें जितना भी आइकन है, इस सब आइकन को ला सकते हैं और यहाँ से ही रिमूव कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कैसे लाना है और कैसे रिमूव करना है। तो यहाँ पे देखिए, पहला है सेंटर, दूसरा है लिस्ट लेवल। तो यहाँ पे सेंटर पे क्लिक करेंगे और रिमूव पे जब क्लिक कर देंगे तो वो हटता चले जाएगा, हट रहा है टोटल। और ऐड पे जब क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे देखिए जैसे कट और कॉपी है, कट और कॉपी है, तो इस पे कॉपी पे क्लिक कर रहे हैं और ऐड पे क्लिक कर रहे हैं, ऐड पे क्लिक कर रहे हैं तो ऐड हो रहा है। उसके बाद जितना भी चीज को जैसे फॉन्ट को ऐड करना है तो फॉन्ट पे क्लिक कर देंगे और ऐड कर देंगे। उसके बाद फॉन्ट पे सेकेंड फॉन्ट है उस पर भी कलर, फॉन्ट कलर ऐड कर लेंगे और इतना ऐड करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए इतना सारा ऑप्शन इसके अंदर आ गया। जो जो पहले कलर था वो जो जो ऑप्शन पहले था वो सब ऑप्शन अभी नहीं रहा। उसके बाद यहाँ पे देखिए, ठीक उसके सामने यहाँ पे देखिए टाइटल बार है। इसका यूज क्या है, यानी इसका यूज है यानी डॉक्यूमेंट का नाम देखने के लिए। जैसे हम इस डॉक्यूमेंट को हम पहले सेव करते हैं, सेव करने के लिए Ctrl+S button press करेंगे कीबोर्ड में और यहाँ पे लोकेशन सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे इसका नाम दे देते हैं डॉक्यूमेंट 1 ऑलरेडी है। इसका बाद डॉक्यूमेंट 1 को हटा करके हम क्या कर सकते हैं, computer वर्ल्ड दे देते हैं। वर्ल्ड देने के बाद सिंपली हम सेव कर देंगे। सेव करने के बाद यहाँ पे देखिए सिंपली यहाँ पे जूम करके दिख रहा होगा आपको, ऊपर में आ गया computer वर्ल्ड। और computer वर्ल्ड आने के बाद यहाँ पे देखिए इसका यूज क्या है कि यानी सेव किया हुआ ना फाइल का नाम इसमें टाइटल बार में दिखाएगा। उसके बाद आया उस ठीक उसके सामने आइएगा तो यहाँ पे तीन बटन दिया है। पहला बटन है मिनिमाइज बटन, दूसरा है रिस्टोर डाउन बटन और तीसरा है क्लोज बटन। मिनिमाइज बटन का यूज क्या है, जैसे इस पे क्लिक कर देंगे तो ये देखिए पैकेज क्या हुआ, मिनिमाइज होकर के टास्क बार के अंदर यहाँ पे आ गया। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं इसके अंदर क्या हुआ कि ये वो वाला पैकेज आ गया। अब सिंपली हम यहाँ पे माउस पॉइंटर लाएंगे और इस पे जब एक बार MS word पे क्लिक कर देंगे तो ये क्या होगा, फिर से ओपन हो जाएगा। उसके बाद है restore down button. Restore down button का यूज क्या है, जब इस पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये छोटा हो गया, यानी ये क्या होता है कि मिनिमाइज रिस्टोर डाउन से क्या होता है कि ये पैकेज क्या होता है छोटा हो जाता है, छोटा वे में दिखाई देगा। उसके बाद मैक्सिमाइज पे फिर से क्लिक कर देंगे या वही उसी बटन को रिस्टोर डाउन या मैक्सिमाइज कहते हैं, इसी पे अगर फिर से क्लिक कर देंगे तो ये क्या हुआ, बड़ा हो जाएगा। फिर इसी पे क्लिक करेंगे तो ये छोटा हो जाएगा। उसके बाद क्लोज बटन है तो क्लोज बटन पे जब क्लिक कर देंगे तो ये देखिए कट करके क्या हुआ, मिनिमाइज हो गया, यानी कट हो गया ये सफाई। उसके बाद क्या होगा कि फिर से रन बॉक्स ओपन करेंगे और सिंपली इंटर मारेंगे तो यहाँ पे देखिए ओपन हो गया।
उसके बाद यहाँ पे देखिए, उसके बाद यहाँ पे एक दिया है स्क्रॉल वाला बटन। यहाँ पे इस पे माउस पॉइंटर को लेफ्ट बटन दबाए रखेंगे और इस होल्ड करके और इसको ड्रैग करेंगे सिंपली, तो ये देखिए पेज को क्या कर रहा है, वो अप और डाउन कर रहा है। यानी देखिए पेज का साइज पहले कम कर देते हैं, इसको ऊपर नीचे करते हैं तो ये देखिए पेज ऊपर और नीचे हो रहा है, हो रही है। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है, ई वाला ऑप्शन है जूम। इसका नाम क्या है, तो जूम कर सकते हैं और जूम आउट कर सकते हैं पेज को। तो यहाँ पे देखिए माइनस पे जब क्लिक कर देंगे तो ये क्या होता चलेगा जाएगा, पेज का साइज क्या होगा, जूम हो जाएगा। और प्लस पे क्लिक करते जाएंगे तो ये क्या होगा, पेज का साइज बड़ा होते जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए इसको बोलते हैं स्टेटस बार, यानी पेज का स्टेटस इसमें दिखाता है। यानी कि इसमें देखिए जैसे कि पहला है पेज 1 ऑफ 1, यानी पेज एक एक पेज है इस डॉक्यूमेंट में और एक एक पेज में हम हैं। उसके बाद word इसमें 0 लिखा है, ये है रिकॉर्डर का, यानी इस पे क्लिक कर देंगे तो हम क्या कर सकते हैं, word को रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसका ऑप्शन आगे हम चल करके बताएंगे। यहाँ पे इसका ऑप्शन है व्यू में जाएंगे और व्यू में जाने के बाद यहाँ पे देखिए माइक्रो रिकॉर्डर में है, तो यानी ई वाला ऑप्शन का यूज हम जब व्यू मेन्यू पढ़ाएंगे तब उसमें बताएंगे, ठीक। उसके बाद यहाँ पे चले आते हैं, अगर स्टेटस बार पे राइट क्लिक करते हैं और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए ढेर सारा ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे देखिए जूम 100% है ना, इस पे जब क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे जो 100% है वो गायब हो रहा है, देखिए गायब हो रहा है। उसके बाद गायब हो रहा है। उसके बाद देखिए यहाँ पे जिस जूम स्लाइडर है, जूम स्लाइडर पे जब क्लिक कर रहे हैं तो जूम स्लाइडर क्या हो रहा है, हाइड हो रहा है। उसके बाद जूम स्लाइडर को हाइड अनहाइड यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए पेज नंबर है ना, इस पे क्लिक कर रहे हैं तो पेज नंबर हाइड हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे देखिए word है, word काउंट है, word काउंट पे क्लिक कर रहे हैं तो word काउंट हाइड हो रहा है। यहाँ पे देखिए माइक्रो रिकॉर्डर है, माइक्रो रिकॉर्डर पे क्लिक कर रहे हैं तो माइक्रो रिकॉर्डर हाइड और अनहाइड हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे देखिए व्यू शॉर्टकट पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन आएगा जिससे हम पेज का साइज को क्या कर सकते हैं, कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो ये पेज दूसरा क्वालिटी में दिखाएगा। ये सब यूज हम आगे चल करके बताएंगे। यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो वेब लेआउट में बताएगा, उसके बाद फुल स्क्रीन रिकॉर्डिंग में दिखाएगा, उसके बाद यहाँ पे प्रिंटेबल पेज में दिखाएगा। तो हर हमेशा आपको क्या करना है, पेज को क्या करना है, प्रिंटेबल लेआउट में रखना है। उसके बाद चलिए, उसके बाद यहाँ पे देखिए फाइल मेन्यू है, होम मेन्यू है, इंसर्ट मेन्यू है, पेज लेआउट है, रेफरेंस है। यहाँ पे ऐसे ही ढेर सारा मेन्यू दिया है। हर एक मेन्यू और टैब इसी को बोलते हैं और इसको बोलते हैं रिबन, इसको बोलते हैं मेन्यू और टैब और इसका नाम है रिबन। इसको बारीकी से फिर से बताएंगे आगे चल करके अगले वीडियो में। आज के वीडियो में बस इतना ही। अब आगे चल करके हम इसमें हर एक पार्ट को बारीकी से समझाएंगे। Thank you so much for the watching. अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो like and subscribe and share जरूर करें। Thank you.